हेलो दोस्तों मैं डॉक्टर अम्तियाज और आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा पिलाजमा थेरेपी के बारे में तो इस थेरेपी से लोगों में बहुत ज़्यादा पूरी दुनिया में उम्मीद भढ़ी हैं कि इसके जरीए कोरोना वाइरस से अच्छे से लड़ा जा सकता है और मैं आपको बता दूँ डबलू एचो ने बहुत टाइम पहले इसके प्रियोग के लिए हां कर दिया था और बहुत सारे देशों में इस थेरेपी का इस टेक्निक का यूज भी किया जा रहा है तो मैं बता दूँ ये कोई थेरेपी पहली बार यूज नहीं की जा रही है इस से पहले भी रैबीज हो गया आपके डिफ्थीरिया जैसी बीमारियों में और उनके वैक्सिन बनाने में इस टेक्निक का यूज किया जा चुका है तो आपको पिलाजमा थेरेपी क्या है इसको समझने के लिए थोड़ा सा आपको बिलड कंपोजिशन को भी समझना पड़ेगा तो मैं आपको आसान शब्दों में इसके बारे में बताता हूँ तो मान लीजिए कि ये आपका बिलड है और ये पूरे 100% बिलड है आपको 90% मिलता है वाटर मतलब की पानी और जो बचावा 10% होता है उसके अंदर आपको बहुत सारी इलेमेंट्स मिल जाते हैं जैसे कि फिरोटीन होगे इलेक्ट्रोलाइट्स होगे ये सब मिल जाते हैं साथ में इसके अंदर इसी प्लाजमा पाए जाते हैं एंटीबोडी तो ये जो एंटीबोडी है ये आगे प्लाजमा थेरीपे में भी यूज़ दोने वाले तो इसको ध्यान रखेगा कि इसी प्लाजमा के अंदर ये एंटीबोडी पाए जाते हैं और बचे हुए आपसे एक से दो परसेंट के अंदर आपको मिलता क्या है कि डबलू बीसी मतलब की वाइड विलट सेल और साथ में मिलती है आपको प्लेट लेट्स तो सवाल ये बनता है कि प्लाजमा को एक शरीर से दूर्शे शरी में पहुचाने के लिए क्या किया जाता है तो आपको आसान तरीक से मैं समझाता हूँ कि जब कोई इनसान किसी वाइरस से किसी बैक्टिश्या से बीमार होता है तो शरीर के अंदर उस वाइरस बैक्टिरिया से लड़ने के लिए खुद पे खुद एंटीबोडी बन जाते हैं उस वाइरस को उस बैक्टिरिया को खतम करने के लिए और ये एंटीबोडी उस वाइरस बैक्टिरिया को खतम भी कर देते हैं और उसके बावजूद ये शरीर के अंदर antibody मौजूद रहते हैं। इसी तरह से आपको समझना होगा कि जब कोई coronavirus का मरीज था और वो मरीज recover हो गया, मतलब कि ठीक हो गया, तो लेकिन आप ये समझे कि वो coronavirus से ठीक होने से पहले उसके अंदर वो antibody ज़रूर बने होंगे, उसके प्लाजमा से उस antibody को सीरम के जरीए दूसरे मरीज में पहुंचाया जाता है कि जो जिसकी immunity weak है या उसकी immunity एक जगा पर आकर रुग गई है, तो उसके लिए ये थेरेपी बहुत ही ज़ादा जरूरी हो सकती है coronavirus से लड़ने के लिए, इसी को convalescent plasma therapy भी कहा जाता है, लेकिन मैं आपको बता दूँ, इस plasma को एक शरीर से दूसरे शरीर में पहुंचाने से पहले इस plasma का test भी किया जाता है,